मैं कन्विक्शन कन्विक्टेड हूँ that itself is a big it's a tick mark on my life.
क्या वो उसकी हत्या में शामिल थी? क्या उन दोनों ने मिलकर उसकी हत्या की और फिर लाश के टुकड़े टुकड़े करके उसे जला दिया? क्या सबूतों की कमी की वजह से वो बच गए? क्या उन्हें इसलिए कम सजा मिली कि जांच करने वाली पुलिस ने मामले के तार ठीक से नहीं जोड़े या कुछ हिस्से छूट गए? क्या अब भी उस लड़ाई को जीता जा सकता है? मुंबई में मई 2008 में हुए नीरज ग्रोवर हत्याकांड में अदालत ने मारिया सुसईराज को तीन साल की और नेवी ऑफिसर जेरोम मैथ्यू को 10 साल की सजा सुनाई। मारिया पहले ही तीन साल एक महीने की सजा काट चुकी थी, इसलिए उसे रिहा कर दिया गया। पूरे मामले पर चर्चा आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हैं नीरज ग्रोवर के माता पिता अमरनाथ ग्रोवर और नीलम ग्रोवर, कानून की जानकार मीनाक्षी लेखी, सामाजिक कार्यकर्ता नीलम कटारा, मुंबई में मारिया के वकील जय सिद्दीकी और नीरज के दोस्त मेघा पुरोहित और सोमा सुंदरम। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आ, सबसे पहले बात अमरनाथ जी से। अमरनाथ जी, जो फैसला आया है, क्या सोचते हैं आप उस फैसले पर?
देखिए, ये कागजों में जो सबूत नहीं पेश कर सके ये उस बिना बेसिस पे है, मगर प्रैक्टिकली देखिए, बिल्कुल व्यवहारिक तरीके से मानवीय पहलुओं को भी ना छोड़ें कि क्या हो सकता है, तो ये डिसीजन पूरी तरह गलत है। अगर कागज़ को देखें, जैसे कहते हैं कानून अंधा है, वहाँ कोई विटनेस तो था नहीं, इस बेसिस को हम लोग तो नहीं मानते। सारी सिचुएशन, क्योंकि मैं हर बात से जुड़ा हूँ पहले दिन से, डिसीजन ऐसा देना पूरी तरह गलत है। इसके पहले पांच बार बेल एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई है, उसमें भी हाई कोर्ट जजेस ने कुछ तो देखा होगा, वहाँ तक क्यों उन्होंने 302 को ही अप्लाई किया।
जी, नीलम ग्रोवर जी भी हमारे साथ हैं। नीलम जी, क्या आपको लगता है, जैसे अमरनाथ जी भी कह रहे हैं, आपको लगता है कि आप ये कानूनी लड़ाई हार गई हैं?
हाँ, कानून की लड़ाई में भी हार गए हैं, पर यहाँ तो हम कोशिश कर सकते हैं जीतने की। अपनी तरफ से हम कोशिश करेंगे, हाई कोर्ट जाएंगे कि मारिया को तो सज़ा दिला दें, क्योंकि मारिया ने जो इतना हमारे बेटे के साथ किया है वो बहुत गलत किया है। और ख़ुद तो आज़ाद घूम निकल गई और हमको तो इसने बर्बाद कर दिया। इसने तो देखा जाए एक तरह से दो घर बर्बाद कर दिए, जेरोम का भी और हमारा भी। जेरोम भी अच्छा खासा नेवी का लड़का, इसको इसने नीरज के murder के, के में बुलवा के उसकी भी लाइफ ख़राब कर दी, खुद तो निकल गई, अब पैसा बटोरने लगी, सब इसको ऑफर्स आने शुरू हो गए, तो इसने दो घर बर्बाद कर दिए।
मेरे साथ मारिया के वकील जैद सिद्दीकी साहब भी हैं। सिद्दीकी साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, आपने सुना होगा नीलम जी को और अमरनाथ जी को, वो तो इस फैसले से संतुष्ट नहीं है। आप सेटिस्फाइड हैं इस फैसले से?
जी, हम बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं फैसले से, क्योंकि हम इस तरह, इस हद तक सेटिस्फाइड हैं कि हम उसको निकालने में कामयाब हो चुके हैं जेल से फ़िलहाल।
जी।
लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम जीत चुके हैं केस और हमने उसके नाम पे जो एक धब्बा लगा है, उसके ऊपर एक मर्डर का धब्बा लग गया है, जो कि उसको लाइफ टाइम तक झेलना है।
जी। जी। जी।
तो उसको तीन साल की सज़ा भी मिली है, लेकिन खाली ये वजह है कि उसका तीन साल का जो पीरियड था वो फ़िलहाल अभी जब डिसीज़न आया तभी ख़त्म हो चुका था। अगर यही फैसला छः महीने पहले या एक साल पहले आ गया होता और वो जेल से बाहर नहीं आ पाती तो इन लोगों को थोड़ा सेटिस्फेक्शन होता और इन लोगों को ये महसूस होता कि शायद उसको सज़ा जो दी गई है वो सफिशिएंट है, वो बाद में आएगी।
जी। जी। जी।
ये सिर्फ इस वजह से वो तुरंत फैसला आने के बाद ही बाहर आ गई, इस वजह से शायद उन लोगों को इसका अफसोस हो रहा है।
जी।
और उनकी माताजी का जो है ये अगर मैं कहूँ कि मैं उनके दुख को या उनकी तकलीफ को समझ सकता हूँ तो ये गलत होगा, क्योंकि वो चीज़ उनके माता पिता के अलावा कोई नहीं समझ सकता है फिलहाल।
जी। सिद्दीकी साहब हमारे साथ मीनाक्षी जी यहाँ पर हैं जो कानून की बड़ी जानकार हैं, सुप्रीम कोर्ट में देखती हैं।
और जी।
मीनाक्षी जी, आप कैसे देखती हैं इस फैसले को?
जी।
जैसे सिद्दीकी साहब कह रहे हैं वैसा ही है क्या? दूध का दूध पानी का पानी हुआ?
देखिए, दो पक्ष हैं और एक पक्ष का मानना है कि फैसला ठीक है, दूसरे पक्ष का मानना है ये फैसला गलत है।
ये तो हर फैसले में होता है।
और दोनों में और दोनों में बहुत इमोशंस और भावनाएँ जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। लेकिन जिस प्रकार से फैसला लिखा गया है, जिस प्रकार से उसमें तथ्यों को कहा गया है, उसके आधार पर फैसला ठीक लगता है। लेकिन अगर तथ्य कुछ और हैं तो फैसला बदला जा सकता है। और उस तथ्य में सिर्फ एक बात, क्योंकि मैंने इस केस की चार्जशीट नहीं देखी, एफआईआर नहीं देखी, तो मैं सिद्दीकी साहब से ये सवाल ज़रूर करना चाहूँगी कि किचन नाइफ यूज़ हुआ तो इसलिए उसको स्पर ऑफ द मोमेंट पे बताया गया कि murder हुआ है, लेकिन किचन नाइफ यूज़ होने के बाद की जो कार्रवाई है तो मीटिंग ऑफ माइंड वहाँ पे भी हो सकती है कि और, और उसमें एक लाइबिलिटी का जो क्लॉज है, इंग्लिश लॉ, कॉमन लॉ, उस बात पे बहुत
जी। कई बार बेल भी रिजेक्ट हुई है मारिया की।
नहीं, सिर्फ वो नहीं, उसमें एक मतलब लीगल पहलू की मैं बात कर रही हूँ।
जी।
अगर, अगर एक इंजरी हुई, मान लीजिए छुरा मारा, जो छुरा दो इंच का था या एक इंच का था या छोटा छोटे धार वाला था, उससे व्यक्ति की मौत नहीं हो सकती थी, उससे ग्रीवस हर्ट हो सकता था।
हार्ट हो सकता।
उस हर्ट के बाद जो दोनों लोग वहां मौजूद थे उनका क्या, आ, उन्होंने क्या किया कि उनका, उनका नॉर्मल रीजनेबल रिएक्शन था कि एक गलती जल्दबाजी में या दिमाग का संतुलन खो के हुई, अब इसको तुरंत मरहम पट्टी की जाए या इसको ले जाया जाए या खून रोकने की कोशिश की जाए या इसको अस्पताल ले जाया जाए।
क्या रिएक्शन था उनका? ओके। क्या किया जाए?
उसकी बजाय अगर उसको वहां पर छोड़ दिया कि वो ब्लीड टू डेथ करे, कि वो खून निकल निकल के मर जाए और उसके बाद उस बॉडी के टुकड़े किए जाए और उसके बाद उसको एविडेंस को मिटाया जाए, तो मीटिंग ऑफ माइंड और कॉन्स्पिरेसी जरूरत जरूरी नहीं है कि सात तारीख से पहले छह तारीख को हुई हो, वो सात को उस समय पर भी हो सकती है।
उन्होंने उसको मारा, मर जाए, हो सकता।
NDTV's cricket app, Android and iPhone. Fastest scorecard, special analysis, and much more. Download free. ndtv.com slash apps.